जहिन दोस्तों मैं गोपाल प्रजापत स्वागत करता हूं यह अतुली अकेडमी के यूटूब चैनल में दोस्तों मैं आपके लिए आज लेकर आया हूं कोडिंग और डिकोडिंग रिजनिंग का पार्ट तो अभी हम मैं आपको पूरा रिजनिंग पढ़ाऊंगा अब रिजनिंग के अंदर है क्या पेलापन थोड़ा सा समझ लेते हैं रिजनिंग में अगर हम देखे सबसे इंपोर्टेंट पार्ट अगर कोई सा है तो वो होता है हमारा कोडिंग और डिकोडिंग अब कोडिंग और डिकोडिंग कम से कम हर एक्जाम में तीन से चार कोशन पूस्ता है कोडिंग और डिकोडिंग के तो यहाँ पर आप समझना ये कोडिंग और डिकोडिंग में आपको पढ़ा रहा हो तो उसमें होता क्या है हम याद कैसे करे किसी चीज को अब ये आपको समझना है, पढ़ाते सभी है, बस आपको main चीज़ ये ध्यान रखना है कि इनके number याद कैसे करे, इनका reciprocal कैसे याद करे, एक बार वीडियो का ending जरूर देखना, एक बार, अब इदर समझ लो यहाँ पे, कि ये जो question दी, ये जो हमारे सामने coding recording का part आया है, हम इ जैसे किसी का नाम हो गया, रामश्या, रामश्या बोले तो रमेश, ये हो गया मानलो किसी का नाम है रमेश, तो रमेश में आर कितने number पे 8, ये कितने number पे 1, एम कितने number पे 13, ये कितने number पे 5, एस कितने number पे 19, एस कितने number पे 8, ये मुझे तो याद था, तो मैंने जल्दी तो अब इदर देखते हम क्या है इस सकिंग इन alphabets को याद कैसे करते हैं देखो दोस्तो शोटकर तरीका वता रहूं मैं आपको 26 तक याद करना है बहुत इजी तरीका है जिसे देखो ABCD तक तो सवी बच्चों को याद होगा ये 4 तक ABCD तक हो गया अब इदर समझना एक होत यह लिखा में यहाँ पर E जोती तो E जोती में E कौन से नंबर पर होगा? 5 J कौन से नंबर पर होगा? 10 O कौन से नंबर पर होगा? 15 T कौन से नंबर पर? 20 और Y कौन से नंबर पर? 25 Y कौन से नंबर पर होगा? y होगा हमारा यहाँ पर 25 नमबर पर तो यह देखा हमने कि e जोती में e 5 नमबर पर j 10 नमबर पर o 15 नमबर पर t 20 नमबर पर और y कौन से नमबर पर है 25 नमबर पर तो e जोती में हमारा code क्या बना 5, 10, 15, 20, 25 पांच, दस, पंदरा, बीस और ये क्या हो गया? पच्चिस तो ये हमने पांच अलफा बेट देखें ये हो गया हमारा E, J, O, T और ये Y ये पच्चिस तक हो गया E जो T, E पांच पे, J, दस पे, O, पंदरा पे, T, बीस पे और Y कितने नमबर पे? पच्चिस पे अब इदर समझना E के बाद F F का मतलब हुआ कितना? F का मतलब हो गया? fix और fix बोले तो क्या हो गया? 6 fix मतलब कितना हो गया? 6 F और fix, fix मतलब क्या हो गया? 6 अब इदर देखो ये G, G4, 7 G7 आपने country का नाम सुना होगा ये हो गया हमारे पास G7 यहां तक आगे आपको समझ में F का मतलब फिक Z का मतलब 7 तो G7 अब इदर देखो H आपने केलकुलेटर देखा होगा जो पूराना केलकुलेटर आता न जो दुकान दर जोडते घटाते उसको देखना अगर आप उसमें H को देखते हो तो H इसके जिसा दिखता किसके जिसा 8 के जिसा तो H कौन से नंबर हो जाएगा हमारा 8 नंबर पर H कौन से नंबर हो जाएगा 8 नंबर पर अब इदर समझना अब आई क्या होता जैसे अपन बोलते ना I know, भले अपन ठेरे हिंदी मीडियों के, बलकि अंग्रेजी में एक वर्ड कहम पर आता या था, भले कोई कुझी बोला, यहाँ I know, तो यहाँ पर क्या, आई कौन से नंबर पे, नो पे, आई कौन से नंबर पे नो, भले स्पेलिंग नहीं पता, टेंस कौन से नंबर पे है? एक जोती में जे, झे कौन से नंबर पे है? यहाँ तक आपको समझ मा आगया, अब इदर समझो आगे, अगला क्या है, ये है K, अब जैसे ये K है, तो K को बनाने के लिए, एक और एक, ये कितने डंडे जोडे मैं ने दो, एक और एक कितने जोडे, द यारा नमबर पर हो गया है। अब इदर देखो एल केले केले एक दरजन में कितने केले तो बारा एल कुन से नमबर पर हो गया। तो एन कोन से नंबर हमारा 13 नंबर पर invertixò रहा नंबर पर कोन से नंबर पर हो गया यहां तक समझ आया अब now समझना N, N का भी सेम है, N जैसे अभी ऐसा बना, अगर मैं N उल्टा बनाता हूँ, तो यह ऐसा बन गया और N किसके जैसा दिख रहा, अब मुझे यहाँ पे चार के जैसा, और चार मतलब N कौन से नंबर पर हो गया हमारा 14 नंबर पर हो गया, और E जोती में, E जोती में दोस्तो, O कितने नंबर पे था, O कितने नंबर पे था 15 नंबर पे यह हो गया हमारा 15 तक, यह आपको समझ माया अब अधिकतर बच्चे confusion में हो जाते P, तो यह देखो P जो उपर है ऐसा P बना है, तो P को उल्टा कर दिया, मैंने यह वाला नीचे कर दिया, तो यह किसके जिसा हो गया 6 के जिसा हो गया, तो P कौन से नंबर पे हो गया, हमारा 16 नंबर पे हो गया P कौन से नंबर पे हो गया, 16 नंबर पर अब भूत अच्छी चीश बता रहा हो अब यहाँ पर समझना, यह P तक आपको समझना गया, 16 तक, अब इदर देखो क्या होगा आगे, Q का मतलब होता Queen, Queen मतलब रानी, Queen मतलब रानी, और R का मतलब समझनो राजा, तो देखो, 17 की रानी, रानी कित्ते की, 17 की क्वीन, 18 का राजा, 19 में करेंगे साधी, 17 की Queen, 18 का राजा, 19 में करेंगे साधी, 20 में क्या हो जाएगा, तलाक, 20 में क्या हो जाएगा, तलाक, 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 अफिर 2020, 20 में क्या हो गया, तलाक, पर अब देखो, 17 की रानी, 18 का राजा, 19 की साधी, 20 का तलाक, 21 का युवा, युवा कित्ते का, 21 का, अब देखो, यहां क् तलाकी रानी, 18 का राजा, 19 की साधी, 20 का तलाक, तलाक होने के बाद 21 का युवा, 22 में क्या करेगा विवा, 22 में क्या करेगा विवा, अब इदर समझो, सेम चीज़ अब W में भी ये समझना आगया आपको, चलो अब इदर देखो आगे क्या है, W, ये जो उपर है, ये W को भी मैंने ऐसा कर दिया, तो W भी किसके जैसा हो गया, 3, और 3 में यार, देखो, 3, 13, तो M है, तो W कितने नंबर पर हो गया, हमारे पास, 23 नंबर पर, W कौन से नंबर पर हो गया, 23 नंबर पर दोस्तों, इतना समझना है आपको, अब इदर देखो X, अगर आपने देखा होगा, तो देखना अधिकतर ऐसा लिखा रहे था, 24 इंटु 7, मतलब 24 घंटे सेवा जो उपलब दे रहती है, तो यह जो इंटु है, मतलब इसको मानलो X, और यह X का मतलब क्या हो गया, 24, अभी दर देखो, इजोती में Y कौन से नंबर पर, इजोती में Y था हमारा कौन से नंबर 25 नंबर पर, और यह X कौन से नंबर पर हो गया, 26 नंबर पर हो गया, इतनी चीज आपको समझ मैं, उमिद करता हूं, आपको यह अच्छा लगा होगा, अब जो सबसे इंट्रेस्टिंग चीज है इसमें, सबसे इंट्रेस्टिंग जो चीज है, वो है इसका opposite याद करना, अ इनका reverse है, अगर मैं इनको add करता हूं, तो add करने पर इनका sum हमेशा मुझे मिलेगा 27, जैसे 1, A का उल्टा क्या है, Z, B का क्या है, Y, C का क्या है, X, D का क्या है, W, E का V, F का U, G का T, H का S, I का R, J का Q, K का P, L का O, M का N, कुछ समझ में नहीं आया, क्या बोला मैंने, और अब समझना, अब जो मैं बता रहा हूँ, आपको जो main बात है, जो यहाँ पर आपको समझनी है, वो अब आप कोशिस करो कि एक बार समझ लो, आप मैंने पहले कहाँ, वीडियो का end जरूर देखो, और end में आप ये चीज़े देखना, अब इदर समझो दोस्तों, ये A हैं और य पूरा पेच कुछले, पर अपना दोस्त भी ऐसा बड़ा वाला रहता, वो लास्ट की लाइन पूछ था, लास्ट की लाइन, और फिर अपन क्या बलते हैं, अब जैसे साम की बात बता रहा हूँ, जैसे रात में आपके पास मेसेज आता होगा, बाई बाई, मर जाओंगी, पर आज के बाद आप से बात नहीं करूंगी, आता है ना मेसेज? आता होगा, इतने खुस हो जाते है, कि खुशी के मारे हम मार देते हैं, क्या? 6 क्या मार देते हैं CX का मतलब क्या हो गया 6 इतना समझ में आया अब देखो A to Z जिन ग्यान भी मिल गया बाई बाई भी बोल जाए 6 भी मार दिया फिर साम पड़े किसके परज जाएंगे यह साम पड़े किसके परज जाएंगे दारू वाला अब देखो A to Z ग्यान भी मिल गया भाई भाई भी बोल जाए 6 भी मार दिया अब यह क्या है भाई दील वाला जो दील वाले रेते ना लोगों का यह केना है कि फोकट काम धंदे में पड़ते है तो दील वाले A for U का मतलब क्या होगा फाल्तू दील वाले क्या होगे फाल्तू F का कनेक्शन किस से हो गया U से हो गया F का मतलब क्या हो गया F का उल्टा क्या हो गया अब यह लोग फाल्तू बेठे है तो बेटके करेंगे क्या बजाएंगे क्या घंटी क्या बजाएंगे यह यहां तक आया समझ में अभीदर समझों यह होता है इंडियान रेलवे कुछ बच्चे दौब डालके दो-दो पाणा तब सपना हो गया है क्योंकि एक्जाम हो तो भड़ी बात है आइक कर अब इदर देखो यह जे का अपोसिट क्या है क्यूं तो इसको मैं पढ़ता हूं जंगल और यह क्या है लगता ही है जिसको अपने दिखाई नहीं था फिर सोचते यार गलती कर दी अपना काम तो इसकोल में हो रहा था तो यह वह है जंग्ली फीप यह समझ माई है आपको अगला देखो अगले में है K P K P या फिर साम को P K तो यह होगय K P या फिर क्या होगय हमारे पास P K इतनी चीज समझ में अब इदर समझना एक बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं A M और N का उल्टा होता है मन A M और N का उल्टा क्या होता है मन और मन ही मन A और N हसी तो हसी तो फसी तो मन ही मन हसी तो क्या हो गई फसी पर हम उसके बाद क्या बोलेंगे मन ही मन हसी तो फसी के बाद बोलेंगे हम L O B E लव यू परपोस करोगे नहीं करोगे तो L का उल्टा क्या हो गया O और V का उल्टा क्या हो गया E ये देखो V का उल्टा क्या हो गया E और L का उल्टा क्या हो गया हमारे पास O और उसके बाद क्या खाएंगे जूते अरे ने ने करना ही नहीं इसा काम तो L का उल्टा हो गया O और V का उल्टा क्या हो गया E तो दोस्तों ये हमने देखा कोडिंग और डिकोडिंग में इसका अपोजिट क्या होता है अपोजिट का अगर आप सम करोगे तो कितना होगा 27 एक बार फिर दोहरा देता हूँ एक बार देखा दोस्तों आपको एक या दो बार देखके यह असानी से आपको पूरा की पूरा याद करना है ताकि हम एक्जाम में स्पीट के साथ महां से कोशन कर पाएं अगर आपको यह अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो आप जरूर जरूर हमारे इस चेनल और यह जो लिंक है इसको आप सेयर जरूर करे सब्सक्राइब करे लाइक करे कमेंड करे जै हिन जै भारत